जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जुलाई माह 2019 के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के जातकों के लिए जुलाई का महीना कैसा रहेगा? दोस्तों, यदि हम जुलाई महीने की बात करें तो जुलाई के महीने की जो शुरुआत होगी, आपके चतुर्थ में चंद्रमा की स्थिति होगी और शनि मंगल की दृष्टि आपके ऊपर रहने वाली है। इस महीने की शुरुआत में आपको प्रशासन से पूरा सहयोग मिलेगा और शुरुआत में ही आय संबंधी कुछ कठिनाइयाँ जो थी वो सभी सॉल्व आपके लिए होंगी। तीन जुलाई के बाद आपको हर चीज़ में सहयोग मिलना शुरू हो जाएगा। नए कार्यों की योजनाएँ आप बना पाएंगे। अपने पिता से आपको सहयोग की प्राप्ति होगी। संतान भी आपकी इस समय खुश रहेगी, अनुकूल रहेगी। और वहीं मध्य जुलाई में शनि मंगल का प्रभाव आपके ऊपर पूरा बनेगा और चंद्रमा की स्थिति आपके लिए बेहतर होगी, जिससे आय आपकी बेहतर बनी रहेगी। धार्मिक कार्यों में शामिल होने का मौका भी आपको मिलेगा और शुभ समाचारों की प्राप्ति भी आपके लिए होगी। संतान से सहयोग मिलेगा और राजपक्ष से भी आपको लाभ मिलेगा। और यही 17-18 जुलाई को आपको आर्थिक कार्यों में थोड़ी सी परेशानी आ सकती है, लेकिन ये समय आप आसानी से गुजार सकते हैं। यदि हम अंत जुलाई की बात करें तो लास्ट जुलाई में चंद्र का गोचर आपकी आय को फिर से बेहतर बनाएगा। जो लोग किराए पे के मकान में रहते हैं, किराए के घर में रहते हैं, उनको थोड़ी सी समस्याएं हो सकती हैं, तो स्वयं पर नियंत्रण रखना है और क्रोध पर ज़रूर नियंत्रण रखना है इस समय, और अपने कीमती सामान की रक्षा ज़रूर करना है। यदि हम नौकरी वालों की बात करें तो नौकरी करने वाले जातकों को प्रशासनिक सेवाओं में सफलता मिलेगी। जॉब के लिए अच्छा समय रहेगा। आय के कुछ नए अच्छे मौके मिल सकते हैं, नए जॉब के ऑफर भी आ सकते हैं इनको। तो इस महीने जॉब लगने की पूरी पूरी आपकी संभावना हम कह सकते हैं। व्यापार के लिए कहें तो व्यापार के लिए समय सामान्य है। आपको कुछ अच्छे और कुछ नए मौके मिलेंगे। उनमें से कुछ मौक़ों पर आप लाभ नहीं कमा पाएंगे और कुछ मौके आपके लिए बड़े ही लाभदायक सिद्ध होंगे। परिवार की बात करें तो परिवार के साथ समय आपका सामान्य रहेगा। किसी बात को लेकर कुछ समय के लिए तनाव थोड़ा रह सकता है, लेकिन सामान्य तौर पर महीना परिवार के लिहाज से आपके लिए अच्छा रहेगा। सेहत के लिए भी बहुत अच्छा समय है। पुराने रोगों में आपको आराम मिलेगा। इलाज की किसी नई पद्धति के बारे में भी आपको जानकारी इस समय मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन अच्छा, मधुर और प्रेमपूर्ण रहेगा। जीवन साथी आपकी सभी परेशानियों में साथ रहेगा, सभी परेशानियों को समझेगा, सहयोग करेगा। आपके रिश्ते में समर्पण की भावना रहेगी, यानी समय आपका बहुत ही अच्छा गुजरने वाला है। किराए के मकान में रहने वाले लोग इस महीने थोड़ी सी परेशानी का अनुभव कर सकते हैं। खुद का घर लेने की इच्छा आपकी बलवान इस समय हो सकती है। आप लोन के लिए आवेदन कर सकते हैं। सफलता मिलने का पूरा पूरा योग है। इसके साथ ही कुंभ राशि के जातकों को इस महीने कुछ उपाय ज़रूर करना चाहिए। आप पीपल के पेड़ को सुबह जल चढ़ाएं और पक्षियों को भोजन और पानी नियमित रूप से रखते हैं तो आपके लिए ये जुलाई का महीना बहुत अच्छा साबित हो सकता है। तो दोस्तों, अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर करें।